हर रोज़ एक जैसी टिल्ली, गुवार, पापड़ी, भिंडी की सब्जी खाकर घर वाले बोर हो चुके हैं तो बनाए चौली ढोकली की सब्जी को। Hello everyone, welcome back to my channel. कई बार आपने गुजराती दाल ढोकड़ी, गुवार ढोकड़ी, वालो ढोकड़ी यानी कि पापड़ी की ढोकड़ी बनाई भी होगी, खाई भी होगी और खिलाई भी होगी, लेकिन क्या आपने चौली ढोकली की सब्जी को बनाया है? नहीं बनाया है तो रेसिपी को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और आप ये सब्जी को बना रहे हो तो आपकी रेसिपी और मेरी रेसिपी सेम है या अलग है वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। और ढोकली हम आज जो बनाने वाले हैं कुछ अलग तरीके से बनाएंगे, जिससे यहाँ पे हमारी सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिएगा और आप मेरी चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब के बटन के ऊपर भी ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा। तो चलो फ्रेंड्स, सुपर टेस्टी झटपट बनके तैयार हो जाने वाली चौली ढोकली की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। चौली ढोकली की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हम चौली को लेंगे। मार्केट में चौली इस तरह से डार्क ग्रीन वाली भी मिलती है और लाइट ग्रीन वाली भी मिलती है। मैंने यहाँ पे डार्क ग्रीन वाली चौली का यूज़ किया है। अगर आपके पास लाइट ग्रीन वाली चौली है तो भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। चौली को मैंने पानी से वॉश करके यहाँ पे इसे चॉप कर लिया है। इस तरह से हमें इसे चॉप करके तैयार करना है। अभी यहाँ पे हम ढोकली बनाने की तैयारी करते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने हाफ बाउल जितना बेसन का आटा लिया है और हाफ बाउल जितना यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा लिया है। अगर आप यहाँ पे ज्वार का आटा डालना चाहते हो तो भी डाल सकते हो, यहाँ पे आपकी चॉइस है। यहाँ पे मैंने दो ही आटे का यूज़ किया है। स्वाद के अनुसार नमक को डालेंगे, वन टेबलस्पून जितनी रेड मिर्ची पाउडर को डालेंगे, वन फोर टी जितना हल्दी पाउडर को डालेंगे और हाफ टेबलस्पून जितना धनिया जीरा पाउडर को डालेंगे। वन फोर टी जितना यहाँ पे हम अजवाइन को डालेंगे और पिंच जितना यहाँ पे हम सोडा डालेंगे। यहाँ पे हमने सोडा इसलिए डाला है कि हमने इसके अंदर बेसन का यूज़ किया है। अगर यहाँ पे हम पिंच जितना सोडा नहीं डालेंगे तो यहाँ पे हमारी ढोकली अच्छे से कुक नहीं होगी और हार्ड बन जाएगी। तो ढोकली हार्ड ना बने इसीलिए यहाँ पे हमें पिंच जितना सोडा डालना है। और यहाँ पे हम टू टेबलस्पून जितना ऑयल को डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी यहाँ पे हम इसके अंदर पानी डालेंगे। पानी यहाँ पे हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। इसके अंदर पानी की ज़रूरत हमें बहुत ही कम पड़ेगी। तो यहाँ पे हम टू या थ्री टेबलस्पून जितना पानी डालेंगे और यहाँ पे हम टाइट आटा तैयार करेंगे। नॉर्मल जो हम ढोकली के लिए आटा तैयार करते हैं वैसे ही यहाँ पे हमें आटा को तैयार करना है। जब भी हम गुजराती दाल ढोकली बनाते हैं तो इसके अंदर सिर्फ गेहूं का आटा का ही यूज़ करते हैं, बेसन का आटे का यूज़ नहीं करते हैं। तो यहाँ पे हमने बेसन का आटा यूज़ किया है तो ढोकली का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आप चाहो तो यहाँ पे ज्वार का आटा भी मिक्स कर सकते हो।
आटे को अच्छे से मसल देंगे और मसलने के बाद यहाँ पे इसमें से हम थोड़ा सा पार्ट लेंगे और इस तरह से हम लंबा लंबा रोल तैयार करेंगे। यहाँ पे हम पतला वाला एकदम रोल तैयार करेंगे और इसमें से हम थोड़ा सा पार्ट लेंगे और इस तरह से घुमाते हुए इसकी यहाँ पे हम ढोकली बनाएंगे। इसी तरह से हम सभी ढोकली को तैयार करेंगे। अभी यहाँ पे हम छोटे-छोटे टुकड़े कर लेते हैं इस तरह से आटे के और फिर बाद में हम एक साथ ढोकली को बनाएंगे। अभी हम हाथों की मदद से इस तरह से ढोकली को बना देते हैं। यहाँ पे हमें ढोकली की साइज़ नॉर्मल गुजराती दाल ढोकली हम बनाते हैं, वहाँ पे हम एकदम छोटी-छोटी वाली ढोकली बनाते हैं, तो इससे यहाँ पे हमें थोड़ी बड़ी साइज़ वाली बनानी है। ये सब्जी बहुत ही झटपट बने, इसीलिए हम साइड में ढोकली को बनाते जाएंगे और गैस के ऊपर कढ़ाई को रखेंगे और इसके अंदर हम एक डगरी जितना ऑयल को डालेंगे और इसके अंदर हम वन टेबलस्पून जितना राई को डालेंगे और हाफ टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम जीरा डालेंगे और यहाँ पे हम थोड़ी सी हींग भी डाल देंगे ऑयल के अंदर। यहाँ पे जीरा और राई अच्छे से क्रैकल हो जाने के बाद यहाँ पे हम वन टेबलस्पून जितनी रेड मिर्ची पाउडर को डालेंगे। इस तरह से हम ऑयल के अंदर मिर्ची को डालेंगे तो सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा और तुरंत ही हम इसके ऊपर डाल देंगे चौली को। अभी हम फटाफट से इसे मिक्स कर लेंगे, नहीं तो नीचे मिर्ची जल जाएगी। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम टू हाई रखना है और मीडियम टू हाई फ्लेम पे यहाँ पे हम इसे कुक करेंगे। अभी हम इसके अंदर सभी मसाले को डाल देंगे। वन फोर टी एस पी जितना हल्दी पाउडर, वन टेबलस्पून जितना धनिया जीरा पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक को डालेंगे और नमक डालने के बाद यहाँ पे हमें इसके अंदर पानी को डालना है। यहाँ पे मैंने एक कटोरी जितना पानी डाला, लेकिन यहाँ पे मुझे थोड़ा कम लग रहा है क्योंकि हमें इसके अंदर ढोकली को भी बाद में डालना है, तो यहाँ पे मैंने फिर से हाफ कटोरी जितना पानी को डाला। अभी हम इसे ढक देंगे और ढकने के बाद यहाँ पे इसके अंदर एक उबाल आने तक वेट करेंगे। तब तक यहाँ पे हम ढोकली को बना के तैयार कर लेते हैं। दो मिनट के अंदर ही आप यहाँ पे देख सकते हो कि इसके अंदर उबाल आ चुका है और हमारी ढोकली भी बनके तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे हम इसके अंदर ये ढोकली को डाल देंगे। अभी हम इसे ढक के दो से तीन मिनट तक कुक कर लेंगे। मैंने आपके साथ बिना टमाटर वाली शाही पनीर की सब्जी और बहुत ही सॉफ्ट मखमली मलाई कोफ्ता की रेसिपी शेयर की हुई है और शादी पार्टी में मिलने वाले काजू करेले की सब्जी भी शेयर की है, तो इसे आपने नहीं देखा है तो आप ज़रूर देखिएगा। तीन मिनट हो चुकी है और यहाँ पे हम सब्जी को चेक कर लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो हमने पानी डाला था वो सारा जल चुका है और यहाँ पे हमारी ढोकली भी बहुत ही अच्छे से पक चुकी है। तो यहाँ पे हम इसके अंदर वन टेबलस्पून जितना गरम मसाला डालेंगे और टू टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम नींबू का जूस डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप यहाँ पर चाहो तो टमाटर भी आधा डाल सकते हो चॉप करके।
यहाँ पे हमारी सुपर टेस्टी बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाने वाली चौली ढोकले की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। मैंने इसे रोटी के साथ सर्व किया है। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।